नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News Watch India पर। मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। कहीं बाढ़ ने तबाही मचाई है, कहीं बूंद बूंद के लिए लोग तरसने के लिए मजबूर हैं। आज Baat Sarokar Ki में हम बात करेंगे Gonda की, जहां प्रशासन के खिलाफ गा-, गांव वालों का गुस्सा फूट गया है। और फूटे भी क्यों ना, जब अन्नदाताओं की फसलें सूख रही हैं। नहर की माइनर में पानी नहीं है, लेकिन नहर विभाग न जाने कौन सी कुंभकर्णी नींद सोया हुआ है। करेंगे इसी पर सवाल जवाब, पर पहले आप ये रिपोर्ट देखिए। देश का किसान तपती धूप और मौसम की मार के बीच भी खेत पर काम करता है और प्रशासन की लापरवाही या फिर कभी मौसम की रौद्र रूप उसकी मेहनत पर पानी फेर देते हैं। Gonda में कुछ ऐसा ही हुआ है, जहां किसानों की परेशानी की वजह है माइनर में पानी ना होना। आक्रोशित किसानों ने नहर विभाग के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया।
तेजपुर ग्राम है, कठौआ माइनर है। हम लोग को पानी नहीं मिल रहा है और रात में थोड़ा सा पानी खोल दें, हम लोग को बड़ी परेशानी है।
हाँ।
डीजल इतना महंगा है कि हम लोग खेती नहीं सींच पा रहे हैं, गन्ना की खेती झुरा रहा है।
अच्छा।
हम लोग का कोई सुविधा नहीं दे दिया जा रहा है।
क्या माइनर में पानी छोड़ा ही नहीं जाता?
ना, बिल्कुल नहीं, थोड़ा सा छोड़ा जाता है दिखाने के लिए कि पानी जा रहा है।
नहर में पानी आता है उसके बाद कट जाती है नहर, कोई देखने ही नहीं आता है। लोग कहते हैं कि बस ये नहर बंद कर दिया जाए।
अच्छा, पानी नहीं मिल रहा है आप लोगों को?
बिल्कुल नहीं मिल रहा है।
मामला ये है कि हमारे खेत का सिंचाई नहीं हो पा रही है, गन्ना सब सूख रहा है। इसी वजह से हम लोग गए, पानी खोल दो, पानी खोलने की वजह से उनके क्या नाम बोलते हैं अपने अधिकारी को फ़ोन किए, उन्होंने बोला कि अभी नहीं खुलेगा, जब गन्ना सूख जाएगा तो उससे उसको खोलने से मतलब क्या होगा, बारिश जब आ जाएगी तो।
बता दें, किसानों ने प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की है। सरयू नहर के माइनर में पानी न आने से किसानों की फसलें सूख रही हैं। ये पूरा मामला Gonda के सरयू नहर खंड चार के कठौआ माइनर का है। पानी की कमी से खेतों की सिंचाई नहीं हो पा रही, जिसकी वजह से किसान काफी परेशान हैं। अब देखना यह है कि किसानों की इस परेशानी पर प्रशासन आखिर एक्शन कब लेता है और Gonda के अन्नदाताओं की पुकार कब सुनी जाती है। Bureau report, News Watch India. जहां एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पड़ोसी जिला बलरामपुर में किसानों को सरयू नहर परियोजना की बड़ी सौगात दी थी, वहीं एक साल भी नहीं बीता और माइनर में पानी नहीं है। इससे किसान काफी परेशान हैं। हरी भरी फसलें अब सूख रही हैं, आखिर उनकी सिंचाई हो तो कैसे हो। इतना ही नहीं, कुछ किसान के पास अपने खेतों तक पानी ले जाने के लिए कोई भी स्रोत नहीं, जिसके कारण उपजाऊ जमीन भी अब बंजर होती जा रही है। हालात ये हैं, किसान अब नारेबाजी कर रहे हैं, लेकिन प्रशासन कुंभकर्णी नींद सोया हुआ है। हालांकि पूरा मामला क्या है, मामले को लेकर अपडेट क्या कुछ है, हमारे सहयोगी जुड़ गए Gonda से सतीश, उनसे जानते हैं। सतीश, लगातार इस तरह के मामले Gonda से सामने आ रहे हैं, किसान परेशान है, देश का अन्नदाता परेशान है, लेकिन उसकी पुकार आखिर प्रशासन क्यों नहीं सुन रहा है?
प्रशासन क्यों नहीं सुन रहा है?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं अभी जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पड़ोसी जिला बलरामपुर में सरजू नहर परियोजनाओं का बड़ा ही लोकार्पण किए थे और लोग किसानों को सुविधा मिले इसके लिए तमाम रुपया खर्चा किए थे, अरबों रुपया खर्चा किए थे। लेकिन अगर वहीं जिम्मेदार अधिकारियों की बात की जाए तो जिम्मेदार अधिकारियों की लापरवाही की वजह से किसान परेशान है।
जी।
किसानों की खेत में फसल में पानी नहीं पहुंच रही है।
हम्म।
किसान शिकायत करते हैं तो जिम्मेदार अधिकारियों होश में आते हैं और अगर पानी की कभी खोल देते हैं, अगर माइनर में पानी पहुंचती है तो कोई उचित प्रॉब्लम मतलब प्रबंध न होने की वजह से हर जगह जगह कट जा रही है तो कहीं खेत में बाढ़ की स्थिति बन जाती है और किसी की खेत में अगर बात की जाए तो कई किसानों की खेत सूख रही है और फसल बर्बाद हो रही है।
हम्म। जी। हम्म। सतीश, पहली बार ये मामला सामने नहीं आया। Gonda में हालात ऐसे होते रहते हैं, कभी मौसम का रौद्र रूप और प्रशासन की लापरवाही, ये दोनों वजहें लगातार अन्नदाताओं को और परेशान कर रही हैं। फिलहाल जो रिपोर्ट हमने दिखाई है उसमें अन्नदाताओं की परेशानियां हमने दिखाई हैं, लेकिन क्या प्रशासन की तरफ से कोई आश्वासन इन लोगों को अब तक दिया गया है?
बिल्कुल प्रशासन की तरफ से बिल्कुल कोई आश्वासन नहीं दिया गया है। प्रशासन जो जो जिम्मेदार अधिकारी हैं वो कुंभकर्णी नींद सो रहे हैं, उनके कानों तक भनक नहीं पहुंची। अगर शिकायत भी की जाती है तो वो भी शिकायत पर भी कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं।
हम्म।
किसानों की फसल बर्बाद हो रही है, किसानों की फसल सूखे सूख रही है और पूरे जिले की ये स्थिति है।
जी।
ये सरजू नहर खंड चार के विकास खंड छपिया की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे जिले की बात कर रहा हूँ।
हम्म।
पूरे जिले की ये स्थिति बरकरार है, पर जिले के जिम्मेदार अधिकारी कुछ बोलने को तैयार नहीं है।
जी सतीश, एक तरफ ये दावे वादे प्रशासन सरकार करते हैं कि 2022 तक किसानों की आय दोगुनी कर दी जाएगी, लेकिन इन हालातों में किसानों की आय दोगुनी तो क्या, जो उनकी अभी आय है वो भी शायद वो नहीं कमा पा रहे और दो वक्त की रोटी भी सही तरीके से नहीं खा पा रहे, क्योंकि जो फसलें हैं वही उनका जीवन है, वही उनकी रोजी रोटी है, और अगर वही सूख जाएंगी या फिर जब बाढ़ वाले हालात होंगे तो फसलें बह जाएंगी या खराब हो जाएंगी। तो इन हालातों को लेकर कितनी बार प्रशासन के पास किसान गए हैं और कितनी बार उनकी बातें अनसुनी की गई हैं?
आपको बता दूं, किसान कई बार शिकायत किया है, किसान विरोध प्रदर्शन भी करते हैं और नारेबाजी भी करते हैं।
हम्म।
जहां एक तरफ सूबे की सरकार किसानों की आय दुगुनी करने की बात कर रही है और धरातल पर काम करते हुए भी दिखाई दे रही है।
जी।
अगर वहीं जिम्मेदार अधिकारियों की बात की जाए तो जिम्मेदार अधिकारी इस पर कहीं ना कहीं पलीता लगाते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म। सतीश, हमने देखा कि यहाँ पर आक्रोशित किसान लगातार नारेबाजी कर रहे थे, क्या उस दौरान प्रशासनिक कोई अधिकारी वहां पर पहुंचा हो या किसान किसी प्रशासनिक अधिकारी के पास गए हो ज्ञापन लेकर, अपनी मांग लेकर, और वहां पर बात ना सुनी गई हो या फिर कोई आश्वासन दिया गया हो कि इतने वक्त में पानी आ जाएगा?
सतीश, आवाज पहुंच पा रही है आप तक मेरी? तो फिलहाल मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही है। सवाल ये उठता है कि अन्नदाता लगातार पुकार रहे हैं, सरकार के सामने अपनी बात रख रहे हैं। तस्वीरें ये साफ तौर पर दिखाती हैं कि किसान परेशान है, माइनर में पानी नहीं है। एक तरफ तो बलरामपुर में सरयू नहर परियोजना की सौगात दी जाती है और दूसरी ओर सूखा माइनर आपके सामने तस्वीरों में हम दिखा रहे हैं और इससे परेशान है किसान। कभी तो यहाँ के हालात ऐसे होते हैं कि हर तरफ पानी पानी, त्राहिमाम त्राहिमाम होता है, बाढ़ जैसे हालात बनते हैं और उसके विपरीत तस्वीर आप देखिए कि अब सिंचाई भी नहीं हो पा रही है, माइनर में पानी नहीं है। अब सवाल ये उठता है कि यह हालात आज पहली बार Gonda में नहीं बने हैं, आखिर प्रशासन कहाँ है? कुंभकर्णी नींद प्रशासन की कब टूटेगी? एक तरफ देश के अन्नदाताओं की आय दोगुनी करने की बात कही जाती है, 2022 तक उनके लिए और योजनाएं लाने की बात कही जाती है, लेकिन उसके बाद ये रिपोर्ट आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि क्यों बार-बार आखिर अन्नदाताओं की पुकार को अनसुना कर दिया जाता है। तस्वीरें अपने आप में सब कुछ बयां करने के लिए काफी हैं। ये देश के अन्नदाता हैं, इससे पहले कई मुद्दों को लेकर अन्नदाता सामने आए। हालांकि सरकार बहुत सारी योजनाएं चला रही है, लेकिन प्रशासन आखिर कहां नदारद है? माइनर में पानी नहीं है तो पानी कब तक आएगा, इसका जवाब कौन देगा? आखिर इन किसानों की कौन सुनेगा? हम लगातार प्रशासनिक अधिकारियों को कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे सवाल जवाब करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्यों आखिर Gonda के किसानों के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। तपती धूप में किसान काम करते हैं, चाहे मौसम का कोई भी रूप हो, लेकिन किसान घरों के बाहर निकलते हैं, काम करते हैं। कोरोना काल में जब आप लोग अपने घरों में बैठे थे आराम से, तब भी ये किसान आपकी, आपके खाने का इंतजाम करने के लिए और अपनी रोजी रोटी के लिए खेतों में मौजूद थे, काम कर रहे थे। लेकिन आखिर इन अन्नदाताओं को क्या मिला है? ये तस्वीरें मिली हैं जहां पर उनकी उपजाऊ जमीनें भी अब बंजर होती जा रही हैं, सिंचाई नहीं हो पा रही, माइनर में पानी नहीं है। इसी के साथ खेतों तक पानी ले जाने के लिए कई किसानों के पास कोई स्रोत नहीं है, इस वजह से उनकी उपजाऊ जमीन भी बंजर होती जा रही है। अब खेतों की सिंचाई कैसे होगी, प्रशासन इस पर क्या जवाब देता है और क्यों अब तक ध्यान नहीं दिया गया? ये कोई छोटी समस्या नहीं है, Gonda की एक बड़ी समस्या है, क्योंकि ये हालात पहली बार नहीं बने हैं, इससे पहले भी कई बार ऐसे हालात बने हैं।
तो खंड चार का ये मामला है, सरयू नहर खंड चार का ये मामला, जहां पर सवाल ये उठता है कि कैसे खेतों की सिंचाई होगी। नहर प्रशासन के खिलाफ आक्रोशित हैं किसान। हालांकि हमारे सहयोगी ने एक बात हमें बताई कि सिर्फ ये विकासखंड नहर खंड चार का मामला नहीं है, बल्कि ये पूरे Gonda जिले के हालात ऐसे हैं। ये तस्वीरें सिर्फ एक जगह को रिप्रेजेंट नहीं कर रही, बल्कि Gonda में हर जगह हालात ऐसे ही हैं। ये हमारे सहयोगी ने हमें जानकारी दी है। नहर प्रशासन के खिलाफ किसान आक्रोशित हैं और अब बूंद बूंद को किसान तरस रहे हैं। कैसे खेतों की सिंचाई होगी? जमकर किसान नारेबाजी करते हुए नजर आए। लगातार हमारे सहयोगी से हम जानकारी लेने की कोशिश कर रहे हैं। ये किसान सवाल कर रहे हैं सरकार से, प्रशासन से कि आखिर उनकी बातों को अनसुना क्यों किया जा रहा है। जहां एक तरफ अपनी फसलों के सही दाम के लिए लगातार ये किसान जंग लड़ते हुए नजर आते हैं, प्रशासन के सामने अपनी आवाज बुलंद करते हुए नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर ये तस्वीरें जहां पर नहर प्रशासन के खिलाफ आक्रोश है और, और हालात खराब होते जा रहे हैं। सतीश हमारे सहयोगी जुड़ गए फिर से हमारे साथ एक बार। सतीश देखिए, यहाँ पर एक और बहुत बड़ी समस्या है। कई किसान ऐसे हैं जिनके पास पानी ले जाने के लिए कोई स्रोत नहीं है, यानी कि पानी हो भी तो उनके लिए बड़ी समस्या है। उसको लेकर किसानों को क्या कहना है, प्रशासन की तरफ से क्या कोई मदद उनको मिल रही है?
बिल्कुल, हमने प्रशासन से बात करने की बहुत कोशिश की, लेकिन प्रशासन के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं कुछ बात करने को तैयार नहीं है।
हम्म।
लगातार वो यही कह रहे हैं कि मैं हमने जिम्मेदार अधिकारियों के पास जाने की कोशिश की और उनकी बात कोशिश करने की कोशिश की, लेकिन ऑन कैमरे में कुछ बोलने को तैयार नहीं है।
हम्म।
कल जब इस विषय में बात की गई जिम्मेदार अधिकारियों से तो आज रात में कुछ पानी को छोड़ दिया गया, लेकिन जैसे ही माइनर में पानी पहुंचा तो तुरंत उसे बंद कर दिया गया।
हम्म।
इससे किसानों को कोई भी लाभ नहीं मिल पाया है।
जी।
आप नहर में देख सकते हो, मैं सरजू नहर खंड का चार के माइनर में हूँ, आप देख सकते हैं हमारे पीछे इसमें कितना पानी यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
हम्म।
इससे किसानों की फसल की सिंचाई कहाँ हो पाएगी, ये आप भी देख सककर अंदाजा लगा सकती हैं।
हम्म। बिल्कुल, मैं चाहती हूँ एक बार अच्छे से आप दिखा दें सतीश, ताकि हमारे दर्शकों को समझ में आए कि तस्वीरें सच बयां करती हैं और साफ तौर पर कितना पानी है ये हमारे दर्शक देख पाए।
हमने जिम्मे
एक बार अच्छे से आप तस्वीर दिखा दीजिए अपने पीछे की।
बिल्कुल, हम आपको यहाँ की तस्वीर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आप तस्वीर देखिए और तस्वीर देखकर आपको अंदाजा लगाया जा सकता है।
हम्म।
ये वो तस्वीर है, ये वो नहर है, ये जो माइनर है जहां पर ये बिल्कुल सूखा पड़ा था।
हम्म।
लेकिन जब जिम्मेदार अधिकारियों से बात की गई और जिम्मेदार अधिकारी यहाँ के होश में आए तो रात में कुछ पानी को छोड़ा गया, उसके बाद में फिर तुरंत बंद कर दिया गया, जिससे जो किसानों की फसल है वो लगातार सूखती हुई दिखाई दे रही है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और इतने पानी में किसानों की फसल की जो सिंचाई है वो यही लागत मतलब यही दिखाई दे रहा है कि इतने पानी से किसानों की कोई फायदा नहीं हो पाएगा।
जी।
लगातार जब जिम्मेदार अधिकारियों की बात की गई
तो तस्वीर आप देख रहे हैं, सतीश लगातार आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, उनसे हम जानकारी भी ले रहे हैं।
तो और होश में आए और थोड़ी सी पानी।
ये तस्वीरें ये दिखाती हैं कि जिम्मेदार अधिकारियों के पास जब इन किसानों की बात पहुँची तो उन्होंने सिर्फ दिखाने भर के लिए, दिखावा करने के लिए देखी कितना पानी यहाँ माइनर में छोड़ा है। तस्वीर बकायदा सच को बयां करती है कि अधिकारी सुनकर भी कैसे अनसुना कर रहे हैं। क्या इतने पानी से किसान सिंचाई कर पाएंगे? एक नहीं, यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में किसान हैं। क्या वो सभी किसान अपने खेत की सिंचाई, अपनी फसलों की सिंचाई कर पाएंगे इतने से पानी से? माइनर की तस्वीर लगातार ग्राउंड पर हमारे सहयोगी मौजूद हैं, बाकायदा आपको दिखा रहे हैं। हर जगह आप देख सकते हैं कि क्या हालात हैं। किसानों से बातचीत की, अधिकारियों से लगातार सवाल जवाब करने की कोशिश की, लेकिन अधिकारी शायद जवाब देना सही नहीं समझते। हमारी टीम भी लगातार अधिकारियों को फोन मिला रही है, कई लोगों से बात की, लेकिन शायद कोई यहां पर जवाब देना ही नहीं चाहता है या समस्या को समझना ही नहीं चाहता है। अब सवाल यह उठता है कि एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बहुत बड़ी सौगात बलरामपुर को देकर जाते हैं, लेकिन दूसरी ओर गोंडा की हालात, गोंडा के हालात की बात की जाए तो तस्वीरें कुछ ये बयां करती हैं जो आप देख रहे हैं, जो आपको हमारे सहयोगी ग्राउंड पर बता रहे हैं। आ, सतीश, लगातार आप किसानों से बातचीत कर रहे हैं, जब माइनर में थोड़ा सा पानी छोड़ा गया उसके बाद किसानों का क्या कुछ कहना है? क्या उम्मीद जगी है कि पानी आ जाएगा, आने वाले वक्त में एक दो दिन में हालात सुधर जाएंगे, या इतने से पानी से उन्हें गुजारा करना पड़ रहा है?
करना पड़ रहा है।
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, जब रात में पानी छोड़ी गई थी तो किसानों के चेहरे पर कहीं ना कहीं मुस्कान दिखाई दे रही है, लेकिन अब बात की जाए तो किसानों के चेहरे पर कहीं ना कहीं अब मायूसी नजर आ रही है।
हम्म।
किसानों का यही साफ तौर पर कहना है कि हमारी समस्याओं का समाधान करने के लिए कोई तैयार नहीं है। किसानों ने भी अधिकारियों से बात करने की कोशिश की, लेकिन किसानों से किसानों के जवाब से यहाँ के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं वो भी लगातार बढ़ने की बचने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। हम्म।
हम आपकी यहाँ की तस्वीर दिखाएंगे, ये भी वही माइनर है जहां पर यह सूखा पड़ा हुआ है, इसमें भी थोड़ा सा पानी आया और उसके बाद में उसे बंद कर दिया गया।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं अब किसानों की बात की जाए तो किसानों के चेहरे पर कहीं ना कहीं मायूसी नजर आती हुई दिखाई दे रही है और किसान काफी परेशान है, किसान हताश है, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकते क्योंकि यहाँ के जो जिम्मेदार हैं वो इतनी लापरवाह हैं, जिस कदर कुंभकर्णी सो रहे हैं कि उनके कानों तक गूंज भी नहीं रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
वो बिल्कुल जवाबों से बचते हुए भी नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल। सतीश, आपने ये भी दिखाया, इससे पहले कुछ मामले आप गोंडा के सामने लेकर आए, आपने उजागर भी किया उनको। आ, ये सब देखकर लगता है कि जो स्थानीय प्रशासन है गोंडा का, उसकी हिला हवाली लगातार जारी है। योगी सरकार के आदेशों के बावजूद, निर्देशों के बावजूद यहाँ पर काम करने को कोई तैयार नहीं है। जो विधायक साहब है यहाँ के, वो सब तमाम दिक्कतें यहाँ की देखते हैं, ग्राउंड लेवल पर क्या हो रहा है सब कुछ उन्हें पता होगा। जब प्रशासन नहीं सुन रहा है तो क्या विधायक जी कुछ कर नहीं रहे हैं या उन तक कोई बात पहुंचाई नहीं जा रही है?
की समस्याओं को कोई सुनने वाला नहीं है, किसान जो है परेशान है।
हम्म।
लगातार अगर कागजी कार्रवाई की बात की जाए तो कागज में दिखाया जा रहा है कि किसानों की फसल इस सरजू नहर परियोजना से, इस मान्य से किसान की लाभ हो रही है, किसान इस नहर से फायदा उठा रहे हैं और अपनी खेत की सिंचाई कर रहे हैं। ये केवल कागजों में दिखाई दे रहा है।
जी।
अगर वही जमीनी हकीकत बात की जाए तो जमीनी हकीकत कुछ और ही बयां कर रही है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, सतीश ने हमें दूसरी तस्वीर भी दिखाई अभी और दूसरे माइनर की तस्वीर भी आप लोगों ने देखी। आ, उस तस्वीर के बाद ये समझ में आता है कि योजनाएं चला दी जाती हैं लेकिन उनका लाभ सिर्फ कागजों में ही मिलता है, किसको मिलता है नहीं पता, क्योंकि यहाँ पर जो किसान हैं उनके चेहरे मुरझाए हुए हैं। हालांकि थोड़ी सी उम्मीद जगी जब रात में पानी आया, लेकिन फिर से माइनर के पानी को बंद कर दिया गया। सतीश, अधिकारियों से क्या आपने पूछने की कोशिश की कि इतनी उम्मीद देकर किसानों को वापस पानी क्यों रोक लिया गया? आखिर क्या कारण है कि माइनर पहले पानी आप लोग देते हैं फिर रोकते हैं, और ऐसे में किसान आगे कैसे बढ़ पाएगा? जब देश का अन्नदाता ही आगे नहीं बढ़ेगा, देश का विकास कैसे हो पाएगा?
बिल्कुल किसान जिम्मेदार अधिकारियों से बात की जाए, बाकायदा एक्सीएन से, यहाँ के जो जीई हैं, डीएम से, जिला अधिकारी से, सभी लोगों की बात करने की कोशिश की गई, लेकिन कोई भी जवाब देने को तैयार नहीं है।
हम्म।
सवालों को दबाया जा रहा है। जिम्मेदार अधिकारी हैं जो बार-बार फोन कर रहे हैं कि आप हमसे एक बार मिल लीजिए, मुलाकात कर लीजिए, खबर मत चलाइए, पानी छोड़ा जाएगा, किसानों की फसल की सिंचाई हो रही है, किसानों को लाभ मिल रहा है।
हम्म। जी।
लगातार जो यहाँ के जिम्मेदार अधिकारी हैं वो सवालों से बचते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म।
और जो किसान
सतीश, मैं चाहती हूँ कि आप बताएं, क्या आपको वाकई किसी अधिकारी ने कहा है कि आप खबर मत चलाइए और पानी अभी छोड़ दिया जाएगा, थोड़ी देर इंतजार कर लीजिए, ऐसा क्या आपको किसी ने कहा है?
बिल्कुल लगातार जो यहाँ के जिम्मेदार अधिकारी हैं वो खबर को देख रहे हैं, लगातार खबर देखकर उनकी हाथ पैर फूल रही है और लगातार वो फोन कर रहे हैं।
हम्म।
हमारे सहयोगी के पास हमारा दूसरा फोन है, उस सहयोगी के पास लगातार फोन आ रहा है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
लगातार जब हम बात करने की कोशिश कर रहे थे तो हम, हम जो फोन कर रहे थे तो जिम्मेदार अधिकारियों द्वारा फोन को काटा जा रहा है, लेकिन अब बार बार हमारे पास फोन किया जा रहा है, हमको टारगेट बनाया जा रहा है।
हम्म। जी।
और जब सवाल करने की कोशिश की गई तो जवाबों से बचते हुए।
बिल्कुल सतीश, मैं आपको रोकना चाहूंगी, दर्शकों तक ये जानकारी मैं पहुंचा दूं। देखिए, लगातार सतीश से बात मैं कर रही हूं, बाकायदा इस खबर को देखा जा रहा है, हमारी खबर का असर होता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन असर इस तरह से कि हमारे सहयोगी को टारगेट किया जा रहा है, फोन किया जा रहा है। जब हमारी टीम अधिकारियों से कांटेक्ट करने की कोशिश की जा रही है तो उनका यह कहना है कि आप खबर मत चलाइए, आप मत दिखाइए लोगों को सच्चाई क्या है, हम पानी छोड़ देंगे। आखिर अब तक जिम्मेदार अधिकारी कहां थे? हमारे सहयोगी को क्यों टारगेट किया जा रहा है, उसे क्यों फोन किया जा रहा है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और हमारी खबर का कितना बड़ा असर यहाँ गोंडा प्रशासन पर होता हुआ नजर आ रही है, आप देखिए। इससे पहले भी गोंडा की हमने खबर जब दिखाई थी तो प्रशासन ने एक्शन लेने के लिए कहा था, बाकायदा ट्वीट किया था, उनका रिएक्शन आया था। अब सवाल ये उठता है कि इतनी कमियां और खामियां आखिर खबर चलाने के बाद ही क्यों दिखती हैं? आखिर खबर चलाने के बाद ही क्यों याद आता है कि गोंडा प्रशासन कितनी बड़ी लापरवाही कर रहा है इन किसानों को ना सुनकर। सतीश, आप लगातार वहां पर बने रहिए, किसी से डरने की जरूरत नहीं है। लगातार हमारी टीम भी कोशिश कर रही है अधिकारियों से कांटेक्ट करने की, आखिर कब तक सवाल जवाब से बचेंगे। फिलहाल किसानों का आगे प्लान क्या है? क्या कोई बड़ी लड़ाई वो लड़ने वाले हैं, इसके लिए कहां जाएंगे, किस प्रशासनिक अधिकारी का रुख अब किसान करने वाले हैं? सतीश, चलिए फिलहाल मेरी आवाज नहीं पहुंच पा रही सतीश तक, कोशिश लगातार करते रहेंगे उनसे संपर्क करने की, लेकिन सवाल वही बना हुआ है कि खबर चलाने के बाद आखिर क्यों असर दिखता है, इससे पहले क्यों प्रशासनिक अधिकारियों को किसी की आवाज नहीं सुनाई देती। हमारा मकसद आज यही है इस प्रोग्राम के जरिए, और लगातार जब भी हम इस प्रोग्राम में एक नया मुद्दा लेकर आते हैं तो हमारा मकसद यही होता है कि हम बात उस चीज की करें जिसका सीधा सरोकार आप लोगों से हो। ये सवाल जवाब, ये पूरा मुद्दा उठाना, आपकी आवाज बुलंद करना, यही इस प्रोग्राम का मकसद है। तो लगातार प्रशासनिक अधिकारियों से हमने बात करने की कोशिश की, हालांकि सवाल बहुत सारे हैं, जवाब किसी ने देने की जहमत नहीं उठाई, लेकिन हमारे सहयोगी को लगातार फोन किया जा रहा है, उनसे कहा जा रहा है कि आप खबर मत चलाइए, आप ग्राउंड पर जाकर अपडेट मत दीजिए। लेकिन किस तरह से किसानों ने अपनी बात आपके सामने रखी है वो आपने देखा। ये किसान लगातार अपनी आवाज बुलंद कर रहे थे और आज Baat Sarokar Ki इस खास कार्यक्रम के जरिए हमने उन किसानों के सरोकार की बात की है, आपके सरोकार की बात की है। Gonda जिले में हालात यही है, लेकिन प्रशासनिक अधिकारी सुनने को तैयार नहीं। हालांकि अब खबर चली है तो असर होता हुआ नजर भी आ रहा है। आने वाले वक्त में देखते हैं किस तरह से इस मामले को लेकर एक्शन लिया जाता है और कब इन किसानों की पुकार सुनी जाती है, माइनर में पानी कब आएगा, ये देखने वाली बात है। फिलहाल के लिए इस खास कार्यक्रम में इतना ही। नमस्कार।